51 mm मोटर से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फायर करने का तरीका सिखाना है। शुरू शुरू का काम, बंदोबस्त की कार्रवाई, क्लास की गिनती और डेटों में बांट, हथियार और सामान का निरीक्षण। दोहराई, फायर से पहले मोटर को ले करना क्यों ज़रूरी है? दुरुस्त सीधाई हासिल करने के लिए। बॉम्ब का रिटर्नर कैप ढीला होने से फायर पर क्या असर होता है? बॉम्ब मिसफायर होने का अंदेशा हो सकता है। पहुँच। 51 mm मोटर एक प्लाटून का एरिया वेपन है। इस हथियार में डायल साइट की सुविधा दिया गया है, जिससे हम नज़र आने वाले और नज़र ना आने वाले दुश्मन के ऊपर उन स्थानों से भी फायर कर सकते हैं या फायर डाल सकते हैं जहाँ पर फ्लैट ट्रेजेक्टरी वाले हथियारों से फायर नहीं डाला जा सकता है। इस पर नंबर एक और नंबर दो डिटैचमेंट के तौर पर काम करते हैं। उद्देश्य 51 mm मोटर से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फायर करने का तरीका सिखाना है। उद्देश्य दोबारा सुने, 51 mm मोटर से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फायर करने का तरीका सिखाना है। ज़ोर देने वाली बातें, फ्लैट ट्रेजेक्टरी वाले वेपन और 51 mm मोटर के डायरेक्ट फायर में अंतर। इनडायरेक्ट फायर में सब्सिडरी और ऑक्सिलरी एमिंग मार्क का इस्तेमाल और करेक्शन देने का तरीका। सबक संबंधी सामान 51 mm mortar, dial sight, bomb bag, sig rifle, magazine, figure 11 target, easel, board, marker, duster, auxiliary aiming mark और ग्राउंड सीट। भागों में बांट। भाग एक, डायरेक्ट फायर करने का तरीका और भाग दो, इनडायरेक्ट फायर करने का तरीका। भाग एक, डायरेक्ट फायर करने का तरीका। Question number one, direct fire किसे कहते हैं? उत्तर, जब एक मोटर डेट टारगेट को देखते हुए टारगेट के ऊपर मोटर को लेकर के फायर करता है उसे डायरेक्ट फायर कहते हैं। फ्लैट ट्रेजेक्टरी वाले हथियारों में फायरर ओपन साइट या टेलीस्कोपिक साइट की मदद से टारगेट के पॉइंट ऑफ़ एम पर दुरुस्त सिस्ट लेकर फायर करता है और 51 mm मोटर में मोटर डेट टारगेट को देखते हुए मोटर को उठाकर टारगेट की सीध में ले करता है तो उसे डायरेक्ट फायर कहते हैं। डायरेक्ट फायर किस प्रकार से किया जाता है? कार्रवाई का डेमो बयान के साथ नंबर एक की हैसियत से दूँगा। नंबर दो का काम करने के लिए नायक रवि स्थान ले, उठाएँ हथियार और एमुनेशन। मोटर डेट सामने देख 400, दुश्मन का एलएमजी पोस्ट बर्बाद करेंगे H E मार टू चार्ज वन से। माउंट मोटर रेडी ले फायर। डायरेक्ट फायर करने के तरीके में किसी भी स्टूडेंट का कोई सवाल सवाल नहीं तो बॉम्ब ऑन टारगेट, टारगेट बर्बाद, ड्रिल बॉम्ब खाली कर। यह था भाग एक का डेमो। अभी होगा इसी का अभ्यास। क्लास से डायरेक्ट फायर करने का अभ्यास कराया जाए। भाग दो, इनडायरेक्ट फायर करने का तरीका।
क्वेश्चन, इनडायरेक्ट फायर क्या होता है? आंसर, इनडायरेक्ट फायर करने वाले हथियारों से जब फायर को टारगेट दिखाई ना दे रहा हो, तब उस हथियार को किसी कुदरती या बनावटी निशान की मदद से टारगेट के ऊपर लेकर के फायर किया जाता है, उसे इनडायरेक्ट फायर कहते हैं। क्वेश्चन टू, इन्फेंट्री बटालियन में डायरेक्ट फायर के लिए कौन-कौन से वेपन इस्तेमाल किए जाते हैं? आंसर, 51 mm mortar, 81 mm mortar, 30 mm AGL, AGS और 40 mm UBGL। Indirect fire करने के लिए एमिंग मार्क की जरूरत पड़ती है। एमिंग मार्क, जब मोटर डेट कुदरती या बनावटी निशानों की मदद से मोटर को टारगेट पर लेकर के उसे बर्बाद करता है, उसे एमिंग मार्क कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, सब्सिडियरी एमिंग मार्क और auxiliary aiming mark. Subsidiary aiming mark, target area में पहले से मौजूद वह कुदरती या बनावटी निशान जिनकी मदद से मोटर को टारगेट पर लेकर के टारगेट को बर्बाद किया जाता है, उसे सब्सिडियरी एमिंग मार्क कहते हैं, जैसे कि पेड़, मकान इत्यादि। ऑक्सिलरी एमिंग मार्क, ऐसे निशान जिन्हें बनावटी तौर पर तैयार किया जाता है, इनकी मदद से मोटर को टारगेट पर लेकर के टारगेट को बर्बाद किया जाता है, उसे ऑक्सिलरी एमिंग मार्क कहते हैं, जैसे कि लकड़ी, पत्थर, बैनट इत्यादि। टारगेट को बर्बाद करने का तरीका, मोटर डेट को फायर का आदेश मिलने पर मोटर डेट डिस्टेंस को ध्यान में रखते हुए सब्सिडरी एमिंग मार्क का चुनाव करता है। उस्ताद के द्वारा बोर्ड पर समझाया जाए। दोनों नंबर्स मिलकर टारगेट एरिया में निशान को देखते हैं। निशान टारगेट के 12 बजे या 6 बजे की लाइन में हो सकता है। जब निशान 6 बजे चुना जाए तो ध्यान रहे बॉम्ब की उड़ान के रास्ते में कोई भी बाधा ना हो। यदि निशान 12 बजे या 6 बजे की लाइन में ना मिले तो ऑक्सिलरी एमिंग मार्क का इस्तेमाल किया जाता है। ऑक्सिलरी एमिंग मार्क को लगाते समय ध्यान में रखने वाली बातें, बैकग्राउंड से मिलता जुलता हो, स्काई लाइन पर ना लगाया जाए, लगाने वाला दुश्मन को ना दिखाई दे, कम से कम दो और ज़्यादा से ज़्यादा तीन लगाया जाए, मजबूती से गाड़ा जाए। कंट्रोल आइटम का इस्तेमाल किया जा रहा हो तो डिसमाउंट मोटर पर वापस निकाल लेना चाहिए। नंबर दो बताए हुए फायर लाइन की सीध में पहले ऑक्सिलरी एमिंग मार्क को लगाता है। पहले ऑक्सिलरी एमिंग मार्क लग जाने पर नंबर दो पहले ऑक्सिलरी एमिंग मार्क को और मोटर पोजीशन को ध्यान में रखते हुए दूसरा ऑक्सिलरी मार्क लगाता है। यहाँ पर नंबर एक का मदद भी लिया जा सकता है। ध्यान रहे, ऑक्सिलरी एमिंग मार्क लगाते समय टारगेट ऑक्सिलरी एमिंग मार्क और मोटर एक ही सीध में हो। नंबर दो नंबर एक के पास आता है और दोनों नंबर्स मिलकर रेडी और ले तक की कार्रवाई करता है। दोनों नंबर्स मिलकर फायर को जारी करते हैं।
बॉम्ब फायर हो, होने पर नंबर दो क्रेस्ट लाइन तक जाकर बॉम्ब की मार्क को देखता है। यदि बॉम्ब ऑन टारगेट ना हो तो करेक्शन देकर दूसरा बॉम्ब फायर किया जाता है। बॉम्ब ऑन टारगेट होने पर मोटर डे तेज मोटर फायर की कार्रवाई करते हैं। यह था सब्सिडरी एमिंग मार्क और ऑक्सिलरी एमिंग मार्क से टारगेट को बर्बाद करने का तरीका। करेक्शन देने का तरीका, अगर टारगेट 500 मीटर तक की दूरी पर हो तो 50 मीटर ऊपर नीचे और 5 डिग्री दाहिने बाएँ का करेक्शन ना दिया जाए। अगर टारगेट 1000 मीटर की दूरी पर हो तो 50 मीटर ऊपर नीचे और 3 डिग्री दाहिने बाएँ का करेक्शन ना दिया जाए, क्योंकि मोटर एक एरिया वेपन होने के कारण बॉम्ब एक ही जगह पर नहीं गिरते हैं। इसलिए यदि करेक्शन इससे ज़्यादा हो तो करेक्शन पूरा दिया जाए। अभ्यास, क्लास को इनडायरेक्ट फायर करने में तथा सब्सिडरी एमिंग मार्क चुनने और ऑक्सिलरी एमिंग मार्क लगाने का अभ्यास करवाया जाए। संक्षेप, हिदायतें फॉर ऑपरेशन। ऑपरेशन में फायर लाइन हमें अपने sniper date, leading section, PP, MFC और एफओओ द्वारा दिया जा सकता है। जाने। उदाहरण के लिए यदि हमारा नंबर एक सेक्शन लीडिंग सेक्शन काम कर रहा है, उसका सेक्शन कमांडर हमें टारगेट का हवाला दे सकता है, जैसे कि रेंज, डायरेक्शन और दुश्मन की तादाद। ऑपरेशन में करेक्शन अपने लीडिंग ट्रूप्स के मदद से भी कर सकते हैं। शुरू शुरू के काम में बंदोबस्त की कार्रवाई पहले से कर लिया गया था। क्लास की गिनती और डेटों में बांट हो जाने के बाद क्लास से हथियार और सामान का निरीक्षण कराया गया। दोहराई पिछले लेसन से लिया गया। पहुँच सबक संबंधित साफ और छोटा बताते हुए उद्देश्य को बताया गया। सबक से संबंधित सामान को नीलिंग पोजीशन से स्मॉल पॉइंटर द्वारा एक एक करके दिखाया गया। सबक को दो भागों में सिखाया गया। भाग एक, डायरेक्ट फायर करने का तरीका। डायरेक्ट फायर कौन से एंगल से अच्छा और कारगर सिद्ध होता है? आंसर, लो एंगल से। भाग दो, इनडायरेक्ट फायर करने का तरीका। एमिंग मार्क कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। यहाँ पर लेसन संक्षेप के साथ समाप्त होता है। अभी भी पूरे लेसन में किसी भी स्टूडेंट का कोई सवाल? आपका अगला लेसन 51 mm मोटर से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फायर करने के तरीके में अभ्यास देना है, इसे आप पढ़कर आएंगे।